तो दोस्तों, अभी आपने जो इंट्रो देखा था, वो था फायर बोल्ट की brand new smartwatch emerald का इंट्रो और इस वीडियो में मैं आपको इसका डिटेल रिव्यू दिखाने वाला हूँ। जैसा आप देख सकते हैं, ये smartwatch काफी शानदार पैकेजिंग में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। और सबसे अच्छी बात यह कि ये पैकेजिंग सिर्फ हम लोगों के लिए नहीं है, ये आप सभी कस्टमर्स के लिए। अगर आप इस smartwatch को मंगवाते हैं तो आपको ये सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी पैकेजिंग के साथ। यहाँ पे आपको सबसे अच्छी बात यह है कि इस smartwatch में आपको ट्वेल्व पीसेस क्रिस्टल्स लगे हुए मिलते हैं, जो कि ऑथराइज्ड है और ये चीज इस smartwatch को काफी ज्यादा अच्छा बना देती है। सबसे अमेजिंग चीज जो मुझे यहाँ पे देखने को मिल रही है वो है दोस्तों इसकी अमेजिंग पैकेजिंग। जैसा आप इधर देख सकते हैं, काफी शानदार पैकेजिंग में smartwatch देखने को मिल जाती है। उसी के साथ साथ फीमेल्स के लिए यहाँ पे आपको एक प्रॉपर बॉक्स देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको स्ट्रैप्स और अलग अलग चीजें संभालने की भी ऑप्शन मिल जाती है। तो ये चीज मुझे काफी ज्यादा इंप्रेसिव लगी है। अब मुझसे बिल्कुल भी नहीं रुका जा रहा, जल्दी से मैं आपको smartwatch की अनबॉक्सिंग और रिव्यू दिखा देता हूँ। आज की वीडियो में आपको इसका डिटेल रिव्यू मिलने वाला है, चाहे वो इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन हो, वॉच यूआई हो, ऐप इंटरफेस हो या फिर एंड में इसके हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी क्यों ना हो। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। 5999 की स्पेशल लॉन्च ऑफर पे लॉन्च हुई है और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इसको बेस्ट प्राइस पे बाय कर सकते हैं। बाय द वे इसका बेस्ट बाइंग नीचे डिस्क्रिप्शन में है और वीडियो को लाइक करके Tech Manzil को सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा आप इधर देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मेन smartwatch देखने को मिल जाती है जो कि बहुत ही ज्यादा प्रीमियम लग रही है। यहाँ पे जो आपको डिजाइन देखने को मिल जाता है वो प्रॉपर क्रिस्टल लाइक डिजाइन देखने को मिलता है और डायल बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहा है smartwatch का। प्रॉपर ये smartwatch गिफ्टिंग के लिए बनी है और फीमेल्स के लिए बहुत अच्छी ऑप्शन हो सकती है, स्पेशली rakhi जैसे इवेंट्स के लिए। यहाँ पे अगर बात करें क्रिस्टल्स की तो यहाँ पे आपको स्वारोवस्की ऑथराइज्ड क्रिस्टल्स देखने को मिल जाएंगे, छह नीचे और छह ऊपर, जो कि इस smartwatch पे चार चांद लगा देते हैं। और अगर आपको इन स्ट्रैप्स को भी चेंज करना है तो आप इजीली चेंज कर सकते हो और यहाँ पे आपको स्टील स्ट्रैप्स लगाने की भी ऑप्शन देखने को मिल जाती है। 1.09 इंचेस का एचडी डिस्प्ले यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जिसको जल्दी से मैं आपको बूट करके दिखाई दूंगा। और बिल्कुल मेटालिक डायल आपको देखने को मिल जाता है फ्रंट पे भी और बैक साइड में आपको बहुत ही प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी मिलेगी along with Fire Boltt branding and सारे smartwatch के सेंसर्स। राइट साइड में आपको एक डायल देखने को मिल जाता है जिसका पर्पस आगे मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं। और ओवरऑल मुझे smartwatch बहुत ही ज्यादा लाइट वेट लगी है, तो डेफिनेटली फीमेल्स के लिए बहुत अच्छी ऑप्शन हो सकती है। तो अब जल्दी से smartwatch को बूट करके आपको सेटअप करके दिखा देता हूं, फिर हम डिटेल में smartwatch का यूआई भी देख लेंगे। दोस्तों, जैसा आप इधर देख सकते हैं, यहाँ पे हमारी मेन smartwatch आ गई है जो कि डायमंड कट चिक डिजाइन में बहुत ही ज्यादा ऑसम लग रही है। यहाँ पे जो इसका डिस्प्ले है वो हर एंगल से आपको काफी यूनिक देखने को मिलेगा और सबसे अच्छी बात यह है कि इधर आपको वर्किंग क्राउन भी देखने को मिल जाता है। एक अच्छी बात यह है कि ये smartwatch ऑब्वियसली एस्थेटिक्स के लिए बनाई गई है और उस चीज पे काफी अच्छे से फोकस किया गया है, तो मेरे हिसाब से उस मामले में smartwatch बहुत प्रीमियम और लग्जरी लगती है। और यहाँ पे जो आपको वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं वो बहुत ही ज्यादा एलिगेंट लगते हैं। वहीं अगर बात करें इसके टच रिस्पॉन्स की तो बहुत ही ज्यादा स्मूथ देखने को मिलेगा आपको।
और यहाँ पे आपको सारे वो बेसिक फीचर्स मिल जाते हैं जो आप एक smartwatch में एक्सपेक्ट करते हैं। तो जल्दी से एक बेसिक ओवरव्यू दूंगा आपको यूआई का, क्योंकि ऑब्वियसली वो ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं है, मेन चीज़ है इसकी लुक्स, और उस मामले में मैं ऑलरेडी आपको चीज़ें दिखा चुका हूँ। अब अगर राइट स्वाइप करें तो यहाँ पे आपको इसका मेन मेन्यू देखने को मिल जाता है, जहाँ पे ऑब्वियसली फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग पे भी काफी अच्छे से फोकस किया गया है। उसी के साथ साथ आपको स्टॉप वॉच टाइमर जैसे सारे फीचर्स मिल जाते हैं और सेटिंग्स में जाके आप बहुत ज्यादा कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। स्क्रीन ड्यूरेशन को आप ऑब्वियसली बढ़ा पाएंगे, जो कि यहाँ पे मैक्सिमम सिक्सटी सेकंड्स तक की है, लेकिन वो ऑब्वियसली आपकी बैटरी ज्यादा खाएगी। और ब्राइटनेस, रेज टू वेक और ऐसे कई सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो आप एक smartwatch में एक्सपेक्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों एक यूनिक फीचर जो मुझे यहाँ पे लगा है वो है इसका पासवर्ड का फीचर। यहाँ पे आप इजीली पासवर्ड सेट कर सकते हैं अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से, और उस चीज से ऑब्वियसली आपकी smartwatch में काफी ज्यादा प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। और इस वजह से दोस्तों आपकी नोटिफिकेशन वगैरह भी काफी इजीली चलेंगी और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। अब अगर सेटिंग्स में आगे बात करें तो यहाँ पे आपको अबाउट, रीबूट और रीसेट जैसी ऑप्शंस एंड में देखने आती हैं, और यहाँ पे जो क्राउन है वो काफी अच्छे से फंक्शन करता है और यहाँ पे हर जगह आप इसको इजीली यूज कर पाएंगे। ओवरऑल वॉच का यूआई काफी स्मूथ है और मुझे इसकी फंक्शनैलिटी काफी ज्यादा पसंद आई है। सबसे अच्छी चीज जो मुझे यहाँ पे देखने को लग रही है वो है दोस्तों इसके क्रिस्टल्स, जो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा चार चांद लगा रहे हैं इस वॉच पे। और मैं जल्दी से आपको इसके बैटरी बैकअप का भी ओवरव्यू दे देता हूँ। बैटरी बैकअप की अगर बात करें तो यहाँ पे smartwatch बड़े आराम से तीन से चार दिन चल जाती है, और अगर आप ब्राइटनेस वगैरह को भी बहुत हाई रखते हैं तो भी smartwatch बड़े आराम से दो से तीन दिन चल जाती है। और हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी की बात करें तो यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि हवा में smartwatch रीडिंग नहीं दिखाती, सारे बेसिक हेल्थ सेंसर्स मिल जाते हैं, और स्टेप्स कैलकुलेटर जिसको आप सबसे ज्यादा यूज करने वाले वो ये smartwatch में काफी एक्यूरेटली दिख जाता है। तो फाइनली अगर बात करें कंक्लूजन की कैसी लगी मुझे फायर बोल्ट की brand new emerald smartwatch, तो मेरे हिसाब से दोस्तों अंडर सिक्स थाउजेंड रुपीस के प्राइस पॉइंट पे आपको प्रॉपर स्वरोस्की क्रिस्टल्स मिल रहे हैं जो कि वेरीफाइड है, और यहाँ पे दोस्तों बहुत एलिगेंट लुक आती है। एक एक्स्ट्रा पेयर ऑफ स्ट्रैप्स मिलते हैं, अमेजिंग चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, लुक्स अच्छी है smartwatch की और बहुत प्रीमियम लुक है, और बहुत ही ज्यादा यूनिक लुकिंग smartwatch अगर आप देख रहे थे फीमेल्स के लिए और स्पेसिफिकली एक गिफ्टिंग ऑप्शन की तरह जो कि आपको प्रॉपर पैकेजिंग के साथ मिले, तो डेफिनेटली आप इस smartwatch के लिए जा सकते हैं। इसका पेज बैंकिंग नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जरूर इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और नीचे comment section में बताएगा कि कौन सा पार्ट फेवरेट था इस वीडियो या इस प्रोडक्ट का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने Tech Manzil को सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you दोस्तों।